हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं पहले तो आप सब्सक्राइब कर लें चैनल, जिससे आपको सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट इसी प्रकार से आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं CTET 2022 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि है चक्षु पब्लिकेशन की। आप यहाँ पर देख सकते हैं कंप्लीट गाइड है, जो कि कक्षा एक से पांच के लिए पेपर वन के लिए बेस्ट गाइड है, जिसमें आपको बाल विकास शिक्षा साथ हिंदी, इंग्लिश, गणित, पर्यावरणीय अध्ययन के आपको तीन हजार से ज्यादा आपको अध्यायवार महत्वपूर्ण प्रश्न मिलेंगे। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के चार आपको सॉल्व पेपर मिलेंगे। आप इनको देख सकते हैं, बेहतरीन तरीके की ये बुक है, आप इसको देख सकते हैं। ये बुक आपको मार्केट में भी मिल जाएगी। साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो है लिंक दे दिया, वहां से भी आप मंगा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया, आप उससे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो और मार्केट के हर एक बेस्ट जो है बुक स्टोर पर भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से इस बुक को डिजाइन किया गया है। चलिए, तो आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे सीटेट प्राथमिक स्तर के लिए कक्षा एक से पांच के लिए संस्कृत विषय की भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। साथ ही साथ स्टडी गाइड भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, लिंक नीचे जाकर आप ले सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि तिरसठ हजार जो शिक्षक भर्ती है वो होनी है फिलहाल, लेकिन इसको लेकर के अभी कोई भी सूचना जो है दी नहीं जा रही है, ना ही इसके बारे में कोई नोटिफिकेशन जो है निकाला जा रहा है। और ये चीज़ जरूर बताया गया है, सर्वे में भी ये सामने आया है और ऑफिशियल नोटिस के माध्यम से भी ये पता लगा है कि तिरसठ हजार पद जो हैं वो प्राथमिक शिक्षा विभाग में जो है खाली हैं। फिलहाल इसको लेकर के कल जो है ट्विटर अभियान भी चलाया गया और उसी को लेकर के आज जो है मॉर्निंग अपडेट में निकलकर न्यूज़पेपर में भी आया है। इसमें लिखा है कि शिक्षक भर्ती के लिए चलाया गया अभियान, शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर बुधवार को एक बार फिर टीटी सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों ने अभियान चलाया। ट्वीट कर प्रतियोगियों ने शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग की। डीएलएड बीटीसी संघ के अध्यक्ष विनोद पटेल का कहना है कि सभी प्रशिक्षु साथी पंद्रह नवंबर तक सोशल मीडिया के माध्यम से प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी करने की मांग करेंगे। सकारात्मक परिणाम नहीं मिलने पर फिर विधानसभा और मुख्यमंत्री आवास की घेराव की चेतावनी दी है। बताया कि पिछली भर्ती 2018 में निकली थी। हाल ही में बेसिक शिक्षा मंत्री ने विधानसभा में एक प्रश्न के जवाब में बताया था कि ग्रामीण क्षेत्रों में इक्यावन हजार एक सौ बारह पद तथा नगरीय क्षेत्र में बारह हजार एक सौ उनचास पद रिक्त हैं। इसके बाद भी भर्ती का विज्ञापन नहीं जारी किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रामीण और शहरी मिलाकर टोटल तिरसठ हजार के ऊपर जो पद खाली हैं, लेकिन अभी तक इसका विज्ञापन जारी नहीं हुआ है। छात्र काफी ज्यादा परेशान है इसी को लेकर के। पिछले दो से तीन दिनों से जो है छात्र यहां पर ट्विटर पर कंपेन कर रहे हैं और ये ट्विटर कंपेन जो है पंद्रह नवंबर तक चलेगा। अगर पंद्रह नवंबर तक कोई भी पॉजिटिव रिस्पांस नहीं आता सरकार की तरफ से तो फिर छात्र जो है वो सीधा सीधा विधानसभा का जो है घेराव करने वाले हैं। तो यहाँ पर एक बड़ी अपडेट है कि छात्रों ने जो अपनी मांग है अब वो उठाना शुरू कर दिया है और अपनी भर्ती जो है वो मांगनी शुरू कर दी है, क्योंकि अब छात्रों को भी लग रहा है कि केवल हम लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है और भर्ती के नाम पे कुछ नहीं आ रहा है। ठीक है, तो फिलहाल यहाँ पर छात्र जो है अभियान इसको लेकर के चला रहे हैं, आप लोग भी जरूर जुड़े। अगली जो अपडेट है वो यूपी tgt pgt में एक धांधली को लेकर के है। आप यहाँ देख सकते हैं, लिखा है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा में पास को कर दिया फेल, यानी शिक्षक भर्ती परीक्षा में पास अभ्यर्थी को फेल कर दिया गया। मामला हाईकोर्ट पहुंचा तो हकीकत सामने आई। इसके बावजूद यूपी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड अपनी गलती मानने को तैयार नहीं है। बोर्ड हाईकोर्ट ने आदेश के खिलाफ अपील करने की भी तैयारी कर रहा है।
सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में टीजीटी 2021 की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा पिछले साल 8 अगस्त को कराई गई थी। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्र रत्नेश प्रति त्रिपाठी ने टीजीटी 2021 शारीरिक शिक्षा विषय की परीक्षा दी थी। उत्तर कुंजी से उत्तरों के मिलान के बाद वह नियुक्ति को लेकर आश्वस्त था, लेकिन चयन बोर्ड ने उनका परिणाम घोषित नहीं किया। बाद में पता चला कि ओएमआर में गलत गोला भरने के कारण उनकी कॉपी जांची नहीं गई, जबकि रत्नेश ने ओएमआर पर सभी गोले सही भरे थे। हाईकोर्ट में सुनवाई के दौरान यह साफ हो गया कि ओएमआर की तीन प्रतियों में से केवल मूल प्रति में गलत तरीके से अतिरिक्त गोले भरे गए हैं। कोर्ट ने बोर्ड को परिणाम घोषित करने के आदेश दिए। तो आप यहां देख सकते हैं कि एक छात्र है रत्नेश त्रिपाठी, जो यहां पर सेलेक्ट था, आंसर शीट से जब उसने मिलाया तो उसके कटाप से वो आगे निकल रहा था, लेकिन उसका रिजल्ट ही नहीं जारी हुआ। बाद में जब जांच हुई, हाई कोर्ट में मामला गया, तो ये पता लगा कि उसका जो मूल यहाँ पर ओएमआर था उसमें छेड़छाड़ की गई है। देखते हैं अब आगे की तरफ यहाँ पर क्या है अगली अपडेट। और यहाँ पर बताया गया कि सेवा चयन बोर्ड ने गठित की है जांच कमेटी। कोर्ट के आदेश पर रत्नेश 28 अक्टूबर 2021 को अपना प्रत्यावेदन दिया, लेकिन चयन बोर्ड ने प्रत्यावेदन निरस्त करते हुए परिणाम घोषित करने से इनकार कर दिया। रत्नेश ने फिर कोर्ट से गुहार लगाई। कोर्ट ने 2 सितंबर 2022 को फिर चयन बोर्ड को रत्नेश की कॉपी जांचते हुए परिणाम घोषित करने और सफल होने पर नियुक्ति देने के निर्देश दिए हैं। तो अब जो है इनकी कॉपी चेक की जाएगी, लेकिन कहीं ना कहीं जो धांधली है वो देखने को मिली है। इसकी बच्चे के जो ओएमआर है उसमें जो है छेड़छाड़ की गई है। चलिए अगली जो अपडेट है वो है स्वास्थ्य विभाग में तेईस सौ तिरासी पदों पर जो है पर जो है विशेषज्ञ डॉक्टर जो है जल्द मिलेंगे, इसको लेकर के यहाँ पर अपडेट है। प्रदेश के सरकारी अस्पतालों में विशेषज्ञ डॉक्टरों की कमी आने वाले दिनों में दूर हो जाएगी। जिला स्तरीय अस्पतालों से लेकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों में भी विशेषज्ञ चिकित्सकों की तैनाती हो सकेगी। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग में बड़े पैमाने पर डॉक्टरों की भर्ती की जाएगी। विभाग की ओर से तेईस सौ तिरासी विशेषज्ञ चिकित्सकों की भर्ती के लिए अधियाचन जो है लोक सेवा आयोग को जो है भेज दिया गया है। तो तेईस सौ तिरासी पदों पर यहाँ पर जो विशेषज्ञ चिकित्सक हैं उनकी भर्ती यहाँ पर की जाएगी। और यहाँ बताया गया कि 2020 की नियमावली में बदलाव के बाद योगी सरकार ने गत वर्ष पहली बार विशेषज्ञ चिकित्सकों की भर्ती निकाली थी। तब प्रदेश भर में छत्तीस सौ बीस पदों पर रिक्तियां निकाली गई थी। आयोग ने आयोग से गत वर्ष करीब बारह सौ चिकित्सक विभाग को मिले थे। जांच के बाद नियुक्ति पत्र करीब दस यहाँ एक हजार दस विशेषज्ञ चिकित्सकों को दिए गए हैं। इसमें से लगभग छह सौ ने ही विभाग में ज्वाइनिंग दी। ऐसे में विशेषज्ञ डॉक्टरों का संकट जो है बरकरार रहा। तो आप यहां पर देख सकते हैं। और एक अपडेट और भी है कि लखनऊ में पांच सौ नवासी आशा कार्यकर्ताओं की भी भर्ती होगी। लोगों की सेहत संवारने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने अहम कदम उठाया है। महिलाओं से लेकर बच्चों की सेहत का ख्याल रखने के लिए शहर में पांच सौ नवासी आशा की तैनाती होगी। नेशनल हेल्थ मिशन एनएचएम से भर्ती को मंजूरी जो है मिल गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बड़ी खबर दो आ रही है शिक्षा सॉरी चिकित्सा विभाग में। चलिए अगली जो अपडेट है वो है यूपीएसआई को लेकर के अपडेट आई है। और आपको पता है कि यूपीएसआई का मेडिकल जो है हो चुका है, उसमें से बहुत सारे छात्र हैं जो लापरवाही के कारण जो है मेडिकल अनफिट हो चुके हैं, ठीक है, जो अपने सेहत का ख्याल नहीं रखे, उसको हालांकि दोबारा मौका देने की बात यहाँ पर की गई है। यहाँ लिखा है कि प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र जरा ध्यान दें, पढ़ाई में अव्वल रहने के साथ ही सेहत पर भी ध्यान देना बहुत जरूरी है, खास तौर से दरोगा और सिपाही भर्ती के लिए। पुलिस लाइन में हुए दरोगा भर्ती के मेडिकल परीक्षण में अभ्यर्थियों की सेहत की पोल खुल गई।
20% अभ्यर्थी अलग अलग कारणों से मेडिकल परीक्षण में बाहर कर दिए गए। अब उन्हें मंडलीय बोर्ड ने अपील करने का एक और मौका दिया है। इसमें यह भी बताया गया कि बहुत सारे छात्र जो हैं जो जिम वगैरह जाते हैं तो उनके हाथ की बनावट, पैर की बनावट अलग तरीके की हो जाती है, तो वो भी मेडिकल में अनफिट हो जाते हैं। बहुत सारे कारण दिए गए हैं इसमें, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली अपडेट है एसएससी को लेकर के। तो एसएससी एमटीएस टीयर टू की परीक्षा जो 6 नवंबर से होगी और वेबसाइट पर जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया गया है। एसएससी एमटीएस 2021 की टीयर टू परीक्षा 6 नवंबर को पेन पेपर मोड यानी ऑफलाइन मोड में होगी। यह परीक्षा सुबह 11 से 11:30 बजे के बीच में कराई जाएगी। एसएससी की ओर से एमटीएस 2021 की परीक्षा की टीयर वन परीक्षा 5 से 26 जुलाई के बीच हुई थी। इसमें सफल अभ्यर्थी टीयर टू की परीक्षा में शामिल होंगे। एसएससी मध्य क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक राहुल सचान के मुताबिक यूपी में सात हजार एक सौ चौंसठ अभ्यर्थी, इनकी परीक्षा कानपुर में 18 केंद्रों पर होगी। वहीं बिहार में दस हजार तीन सौ छियानवे अभ्यर्थी हैं जिनकी परीक्षा पटना में 24 केंद्रों पर होगी। इसके लिए अभ्यर्थियों के जो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिए गए हैं। तो आप लोगों की जो परीक्षा है वो यहाँ पर बता दिया गया है कि 6 नवंबर से स्टार्ट हो जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगली जो अपडेट है वो kvs में भर्ती को लेकर के है, उसके लिए ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है। 2 नवंबर यानी कल ही इसको लेकर के जो नोटिस है वो जारी कर दिया गया है। ये जो यहाँ पर भर्ती है वो tgt pgt होगी। हालांकि ये अभी जो है इसमें जो जिनके पास एक्सपीरियंस है kvs का वही अभी आवेदन कर सकते हैं और जल्द ही सभी के लिए kvs में वैकेंसी भी आ जाएगी, बहुत ही जल्द आने वाली है क्योंकि इसको लेकर के लगातार 2-3 दिन से जो है नोटिस जारी हो रही है। Filling up the post of principal, vice principal, section officer, finance officer, PGT, TGT and headmaster through limited departmental competitive examination, यानी एलडीसीई की तरफ से जो है यहाँ पर ये भर्ती निकाली गई है, उसका नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं 2018, 19, 20, 21, 22, 23 सभी का ब्यौरा इकट्ठा करके जो जो लोग बने हैं, नौकरी पाए हैं, उन्हीं की जो है ब्यौरा पर जो है भर्ती हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस चीज के लिए क्या एलिजिबिलिटी चाहिए वो भी यहाँ पर बता दिया गया है। जैसे प्रिंसिपल के लिए आपके पास क्या चाहिए तो 8 साल का जो है यहाँ पर combined regular service in KVS यानी एक्सपीरियंस यहाँ पर चाहिए। अगर आपको यहाँ पर इसका नोटिस, इसका पूरा का पूरा नोटिफिकेशन चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप पर चले जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है हमने, वहां पर आपको जो है पूरा का पूरा नोटिस आपको देखने को वहां पर मिल जाएगा। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को आप जरूर लाइक करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।